नमस्कार, Neha family kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं चाउमीन। ढेर सारी सब्जियों के साथ बढ़िया चाउमीन बना करके तैयार करेंगे। एकदम से खिले खिले चाउमीन बनाएँगे। मार्केट से भी बढ़िया चाउमीन बना करके तैयार करेंगे। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। ये हमने गैस पे कढ़ाई रखी है, पानी बॉईल हो गया है। इसके अंदर हमने एक चम्मच नमक डाल दिया है और एक चम्मच डाल देंगे हम इसके अंदर ऑयल, ताकि चाउमीन चिपके ना। और अब हम इसके अंदर डाल देंगे ये चाउमीन इस तरह से, और इसे हम तेज़ गैस पे तीन से चार मिनट के लिए ही पकाएँगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे, ओवर कुक नहीं करेंगे। इसे हम हल्का कच्चा ही रखेंगे। देखिए बॉईल आ गया है और ये तीन मिनट हुए हैं। ये देखिए, बस इतना ही पकाना है। गैस की फ्लेम को हमने कर दिया है बंद। इसे हम फटाफट से छान लेंगे। छलनी में हमने छान लिया है। ऊपर से डाल देंगे हम इसके अंदर ठंडा पानी, ताकि और कुक ना हो ये। ये एक्स्ट्रा पानी सारा निकाल देंगे। इसे हम निकालेंगे इस थाली के अंदर। पानी को हमने अच्छे से निकाल दिया है और थाली के अंदर निकाल करके इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। और थोड़ा डालेंगे हम इसके अंदर तेल, दो चम्मच, और मिला देंगे ताकि चिपके ना, अलग-अलग खिले रहें। तब तक हम ये सब्जियां ली हैं। ये देखिए, ये सारे ढेर सारी सब्जियां ली हैं। सब्जियों को हमने धो करके साफ़ कर दिया है और ये लहसुन भी लिया है हमने। और ये हम इस तरह से सब्जियों को कट करेंगे। इस प्रकार से फटाफट से सब्जियों को काट लेंगे। गोभी को हमने काट लिया है, सेम साइड में करेंगे। और शिमला मिर्च को भी हम काट लेंगे इसी प्रकार से। देखिए इस तरह से इजीली कट करके तैयार हो जाती हैं। फटाफट से काट लेंगे।
शिमला मिर्च को भी काट लिया है और ये हरे वाला प्याज है, इसको हमने पीछे के पार्ट को अलग रख दिया है और ये आगे से काट लिया है। इसे हम लंबा लंबा इस तरह से ही काट लेंगे। इस तरह से काट लिया है। हरा प्याज, शिमला मिर्ची और गोभी और ये हमने प्याज को इस तरह से काटा है और ये हरी प्याज को पीछे के पोर्शन और हरी मिर्ची और लहसुन और ये गैस पे कढ़ाई रख दी है, इसमें ऑयल रख डाल दिया है। ऑयल गर्म होने के बाद हमने ढेर सारा लहसुन डाल दिया है। लहसुन का फ्लेवर तो चाउमीन के अंदर बहुत ही बढ़िया आने वाला है। तीस सेकंड के लिए लहसुन को हमने पका लिया है। अब डाल दिया है हरी मिर्ची। हरी मिर्ची को भी हम तीस सेकंड के लिए पका लेंगे। अब हम इसके अंदर डाल देंगे प्याज। प्याज को भी हम थोड़ी देर के लिए पकाएँगे, बस तीस से पैंतीस सेकंड के लिए। और ये डाल देंगे हम गाजर। गाजर को भी हम एक मिनट के लिए पकाएँगे। एक मिनट के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे ये शिमला मिर्ची और इसे भी हम तीस सेकंड के लिए पका लेंगे। गैस की फ्लेम को हमने हाई रखा है तो चलाते रहेंगे। गोभी भी डाल दी है इसके अंदर, हरे प्याज भी डाल दिए हैं। इस तरह से इसे एक मिनट के लिए और पका लेंगे। एक मिनट पका लिया है हमने। अब हम इसके अंदर डाल देंगे उबली हुई चाउमीन और इसे हम ऐसे ही रखेंगे ताकि सब्जियाँ अच्छे से पक जाएं। और ये हमने डाल दी है red chilli sauce, green chilli और ये हमने डाल दी है सोया सॉस और ये हाफ चम्मच विनेगर और ये हाफ चम्मच नमक। नमक हमने बॉईल करते हुए भी डाला था, इसलिए हमने हाफ चम्मच नमक और डाला है। इसे हम अब मिक्स करेंगे इस तरह से। कढ़ाई पूरे ऊपर तक भर चुकी है और आराम से इस तरह से मिक्स करेंगे।
इस तरह से हम चिमटे की मदद लेंगे और इसे पलटेंगे इस तरह से, अच्छे से पलटी जाएगी इस तरह से चिमटे से और जर से, इस तरह से। देखिए अच्छे से उलट पलट हो गई है। देखिए अच्छे से ये सब्ज़ियाँ भी अच्छे से पक चुकी हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे हरे वाले प्याज, जो पीछे का पोर्शन होता है हरे प्याज का, वो डाल दिया है इसके अंदर। ये थोड़ा मिक्स कर लिया है। अब हम इसके अंदर डालेंगे एक मैगी मसाला पाउच। ये एक पाउच मैगी मसाला डाल देंगे इसके अंदर और हाफ चम्मच डालेंगे हम इसके अंदर ये चाट मसाला और चला लेंगे इस तरह से, मिक्स कर लेंगे अच्छे से। दोबारा से मिक्स कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए चाउमीन बन करके तैयार हो गई है हमारी। ये गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है, इसे हम सर्व करेंगे। ये देखिए एकदम से खिली खिली और बढ़िया चाउमीन बन करके तैयार हुई है। मार्केट वाली से भी बढ़िया टेस्ट आने वाला है। बहुत ही बढ़िया चाउमीन बन करके तैयार हुई है। ऊपर से ये हरे प्याज और डाल दी हैं। ये देखिए देखने से ही पता चलता है कि कितनी बढ़िया चाउमीन होंगी। बहुत ही बढ़िया चाउमीन बन करके तैयार हुई है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताइए रेसिपी कैसी लगी। धन्यवाद।